salgadih गांव के आंगनबाड़ी केंद्र में जा रहे हैं और दिखा देते हैं आंगनबाड़ी जाने के लिए रास्ता। देखिए चट्टान पे पहले, सबसे पहले तो चट्टान देखिए, चट्टान पे बना हुआ है। और ये देखिए इधर बच्चे हैं आंगनबाड़ी केंद्र का। आंगनबाड़ी में आए हो तुम लोग हैं? <laughs> देखिए बच्चे, खैर जो भी हो agnbadi center देखिए यहाँ चल रहा है। ये सामुदायिक भवन है। ये आंगनबाड़ी केंद्र जो है 2021-22 में बन रहा था और उसे आधे में छोड़कर जो है चला गया, पूरी तरह से बना नहीं, जिसके चलते आप देख रहे हैं अभी हम आपको दिखाते हैं कि बच्चे जो है धूल मिट्टी में उधर बैठे हैं और दूसरी तरफ agnbadi center चलता है। गांव वाले का क्या कहना है, आंगनबाड़ी क्यों नहीं पूरी तरह से बन पाया, हम जानते हैं। इधर आइए।
अब ये ऐसा स्थिति है, लगभग मोटा मोटी हम लोग को जो ठेकेदार था ना वो बता रहा था कि हमको लगभग दो लाख, दो ढाई लाख रुपये पेमेंट हुआ, बाकी पेमेंट ही नहीं हुआ है। अभी सुनने में आ रहा है इसका मोटा मोटी पैसा सब निकाल लिया है, अभी कुछ ही बचा है, ऐसा सुनने में आ रहा है। क्या ये क्या हाँ ये तो बाल विकास विभाग होगा ना।
कौन विभाग से बन रहा था? कौन विभाग से बना था? बाल विकास बनाता है।
हाँ, बाल विकास विभाग से बनाया था। तो अभी समझ में नहीं आ रहा है ये ऐसे ही रहेगा या तैयार होगा।
कितना कितना साल हो गया इसको बनने से? इतना
ये तो अब ये 2021-22 में बना था, तो अभी सोचिए अभी 24 हो गया, अभी 25 में पहुंचने वाला है, को फाइनल नहीं हुआ है।
अब तक फाइनल नहीं हुआ है।
हम लोग सोच रहे हैं इसके, इसको लेकर कहीं किसी दिन ये आपका हम लोग का सांसद जी है उससे बात करेंगे सोच रहे हैं, लेकिन अभी तक जाने का टाइम नहीं मिल रहा है, इसलिए नहीं जा पा रहे हैं।
तो क्या लग रहा है कि अभी इस पर विभाग लेपापोती कर रहा है कि बनाएगा?
हमको तो, हम लोग, हम ग्रामीण लोगों को तो लग रहा है कि ये आंगनबाड़ी में ग-, कुछ लिपा पोती हो रहा है, विभाग वाला सब विभागीय मिल, मिल कर के जई और विभागीय मिल कर के लिपा पोती कर रहा है, तभी नहीं, नहीं बन रहा है, नहीं तो कब कब बन जाता है ये।
हम्म।
और, और सारे जगह का तैयार हो गया, लेकिन मेरा salgadih का ये चीज अधूरा बना हुआ है।
तो इस तरह से जो है इस गांव में जो अगर योजना आ भी जाए तो उस वो पूरा नहीं होता है। जैसा कि हमने बताया है कि इस गांव में पेयजल के लिए जो है टंकी लगाया गया, लेकिन वो पूरा नहीं हुआ। इसी तरह इस गांव में आंगनबाड़ी केंद्र को बनाया जा रहा था, लेकिन ये भी पूरा नहीं हुआ, आधे में लटका हुआ है। दो हज़ार इक्कीस बाईस में बना हुआ है। लोगों का मानना है कि विभाग इस पर, इस पर जो है लिपापोती कर रहा है और किसी तरह से फाइल क्लोज करने का वो उपाय कर रहे होंगे या फिर कर भी चुके होंगे, इसमें ये तो जांच की बात है। खैर जो भी हो, इसी तरह से हम खूंटी जिले के गांव, गांव, गांव जाते रहेंगे, ग्रामीण क्षेत्रों में जाते रहेंगे और जो वहाँ मूलभूत, मूलभूत सुविधाएं हैं मैं आपको वहाँ से उसके बारे में जानकारी उपलब्ध कराता रहूँगा। तो चलिए फिलहाल बने रहिए हमारे साथ।